Welcome students, in this video you will learn simple past tense. But उससे पहले हमने सीखना है कुछ फॉर्म्स ऑफ वर्ब्स के बारे में। So let's start with that. As you can see, आपको एक टेबल नज़र आ रहा है फॉर्म्स ऑफ वर्ब्स का। अब इसको देख के आपको याद आ रहा होगा ना, आपने ये स्टडी किया है अपने लोअर स्टैंडर्ड्स में, फॉर्म्स ऑफ वर्ब्स आपने की है। तो बेसिकली अगर यहाँ से आप एनालाइज करें, वर्ब्स क्या होते हैं? एक्शंस होते हैं, क्रिया होते हैं, राइट। हम 3 फॉर्म्स ऑफ वर्ब्स स्टडी करते हैं, like dance, danced, danced, play, played, played. इस तरह यहाँ पर मेंशन किए हैं कुछ। ऐसे तो बहुत सारे एक्शंस होते हैं, बट यहाँ मैंने कुछ मेंशन किए हैं। तो फॉर्म्स ऑफ वर्ब्स यानी कि एक्शंस के बारे में हम कुछ जान रहे हैं, क्रियाओं के बारे में जान रहे हैं कि कौन सा एक्शन कब हुआ, उसके अकॉर्डिंग हम फॉर्म ऑफ वर्ब यूज़ करते हैं। अब मैं यहाँ ये इसलिए बता रही हूँ क्योंकि मैं यहाँ आपको बताने वाली हूँ simple past tense. अब tense से रिलेटेड हैं वर्ब्स, क्योंकि कोई भी एक्शन आपने कब किया उसके अकॉर्डिंग हम tense में यूज़ करते हैं वर्ब्स को। हमें ये देखना है कब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगेगी, सेकंड लगेगी या थर्ड लगेगी। फिलहाल जो मैं आपको यहाँ पर करवाने वाली हूँ वो है simple past tense, और इसमें मोस्टली आप देखेंगे कि हर जगह पर वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज़ होगी। वैसे तो ये चीज़ हम रूल्स में देखेंगे, बट फ़िलहाल मैं आपको बता देती हूँ कि जब भी आप simple past tense का यूज़ करेंगे तो आपने वर्ब की सेकंड फॉर्म को ही यूज़ करना है। अब before we go to the rules, हम देख लेते हैं थोड़े से यूजेस कि हम कहाँ पर यूज़ करते हैं simple past tense, राइट, कहाँ हमने इसको यूज़ करना है।
वेरी फर्स्ट यूज़ जो आपको दिख रहा है, for actions that started and ended at a specific time in the past, मतलब पास्ट में ही कोई काम स्टार्ट हुआ और वो काम पास्ट में ही ख़त्म हो गया है, एक एक्शन पूरी तरह कंप्लीट हो गया है पास्ट में। लाइक यहाँ लिखा है I went to market yesterday, कि कल मैं मार्केट गया था। गया था, वर्ब की सेकेंड फॉर्म वेंट भी आपको नजर आ रही है। सो एक्शन जो है पास्ट में ही स्टार्ट हुआ और वो एक्शन पास्ट में ख़त्म भी हो गया है। Let's see the next use. For actions that happened in a sequence in the past. Past में कोई काम आपने सीक्वेंस में किया, जैसे कि I picked my book, पहले सीक्वेंस में पहले पिकिंग ऑफ बुक आ रहा है, so I picked my notebook and started learning, उसके बाद लर्निंग स्टार्ट की। तो यहाँ भी वर्ब की सेकेंड फॉर्म्स आप देख रहे हैं, सिंपली पता लग रहा है कि यहाँ पर भी जो यूज़ हुआ है वो simple past tense ही यूज़ हुआ है।
Now the rule. अब रूल तो मैं आपको बता चुकी हूँ कि इसमें हमने वर्ब की सेकंड फॉर्म को यूज़ करना है। तो कुछ एग्जाम्पल्स जैसे मैंने यहाँ दिए हैं, he played, वो खेला था, she danced, वो नाची थी, they talked, उन्होंने बात की थी, Niharika sang a song, Niharika ने गाना गाया था। तो इसमें वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज़ हो रही है बार बार, ठीक है। अब कुछ जानना है हमें वर्ब की सेकंड फॉर्म के बारे में कि मोस्टली लोगों को लगता है वर्ब की सेकंड फॉर्म जो है वो तो ईडी से ही एंड होती है, जैसे वॉक्ड, प्लेड, डांस्ड, वॉश्ड।
लेकिन ऑलवेज ऐसा नहीं होता है। हालांकि जिनकी एंडिंग ईडी से है उन्हें हम रेगुलर वर्ब्स बोल देते हैं, लेकिन उसके अलावा अगर ईडी से एंडिंग नहीं हो रही है सेकेंड फॉर्म ऑफ वर्ब की तो उनको हम इर्रेगुलर वर्ब्स बोल देते हैं, राइट। उनको हम बोल देते हैं इर्रेगुलर वर्ब्स। जैसे कि यहाँ एग्जाम्पल देख रहे हैं, सैंग, वेंट, did, ये सभी सेकेंड फॉर्म्स है बट ईडी से एंडिंग इनकी नहीं है। अब थोड़ा सेंटेंस फॉर्मेशंस पे बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो ना हम पॉजिटिव सेंटेंसेस की बात करते हैं, सकारात्मक जैसे आप बोल देते हो पॉजिटिव सेंटेंसेस। अब पॉजिटिव सेंटेंसेस में हम क्या बताएंगे कि पास्ट में हमने कोई काम किया था, कोई एक्शन आपके द्वारा किया गया था पास्ट में। जैसे कि माही प्लेड गिटार, माही ने गिटार बजाया था। सुरेश टॉट इंग्लिश, सुरेश ने इंग्लिश पढ़ाई थी। Naina baked a cake, Naina ने केक को बेक किया था। एक्शंस किए गए थे, ऐसा नहीं है उन्होंने नहीं किया। इन सभी सेंटेंसेस में इन लोगों के द्वारा एक्शंस किए गए हैं, तो ये एक पॉजिटिव बात है कि एक्शन किया गया है। अब इसका अपोजिट अगर हो जाए कि एक्शन ना किया हो तो क्या करें? There we will talk about negative sentences. वहाँ पर हम ये कहेंगे कि हमने कोई एक्शन पास्ट में नहीं किया था। जैसे कि Mahi did not play guitar, Mahi ने गिटार नहीं बजाया था। Suresh did not teach English, Suresh ने इंग्लिश नहीं पढ़ाई थी। Naina didn't bake a cake, Naina ने केक को बेक नहीं किया था। तो यहाँ नेगेटिव हो गए हैं। अब आप ये बात रिमेंबर करिएगा, याद रखिएगा कि did not means didn't, नहीं किया गया कोई काम। डू की सेकेंड फॉर्म did होती है। जब भी आप डिड को यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ आपको दोबारा आगे उसके साथ वर्ब की सेकेंड फॉर्म को यूज़ नहीं करना है, वहाँ आप उसके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही यूज़ कर सकते हैं, राइट। Did not, नहीं किया था, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब सपोज़ मुझे पास्ट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछना है, तब मैं क्या करूँगी? वो होंगे इंटरोगेटिव सेंटेंसेस जिनमें हम क्वेश्चन पूछेंगे। तो सिंपली हमने क्या करना है, हमारा क्वेश्चन बिगिन करेगा विद did. Did से हमारा क्वेश्चन स्टार्ट होगा, फॉलोड बाय जो सब्जेक्ट है, और उसके बाद आएगा हमारा वर्ब, लेकिन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, क्योंकि अभी मैंने पीछे भी आपको बताया जब आप सेंटेंस में did use कर रहे हैं तो उसके साथ आपने वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही यूज़ करनी है। एग्जाम्पल्स आप देखिए, जैसे माही प्लेड गिटार। अब मुझे अगर इसे क्वेश्चन में कन्वर्ट करना हो तो did say start करेंगे, did लगाया, माही सब्जेक्ट है, did माही, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म कर दी, प्लेड की जगह प्ले हो गया, did Mahi play guitar, ये बन गया मेरा क्वेश्चन और पीछे होगा question mark. Suresh taught English, ठीक है, अब इसका क्वेश्चन बनाया, did Suresh teach English, क्या बन गया ये क्वेश्चन बन गया। Similarly Naina baked a cake, question बनाने के लिए did Naina bake a cake, तो ये बन गया मेरा क्वेश्चन। सिंपली did लगाकर और रूल फॉलो करके आप क्वेश्चन। चलिए अब देख लेते हैं जो कुछ हमने सीखा है। simple past tense में सबसे पहले लिखा है in past simple we talk about something that happened in past, जो कि पास्ट में हो चुका है, स्टार्ट भी और ख़त्म भी, या फिर कुछ जो सीक्वेंस में हुआ है। Secondly we use second form of verb, जैसा कि मैं आपको बता चुकी हूँ। इरेगुलर वर्ब्स जो होते हैं वो होते हैं जिनकी एंडिंग ईडी से नहीं हो रही है, राइट। नेगेटिव सेंटेंसेस में क्या होगा, हम did not का यूज़ करेंगे और डिडंट की ही Expanded form did not है और शॉर्ट फॉर्म में हम कहें तो डिडंट हम यूज़ कर सकते हैं। If questions हमें बनाने हैं पास्ट simple से रिलेटेड, हम ये ऑर्डर फॉलो करते हैं, starting with did, then subject, then verb. और वर्ब की भी यहाँ पर कौन सी फॉर्म होगी, फर्स्ट फॉर्म। Did है तो वहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म पर आप आ जाएंगे, ठीक, क्योंकि ऑलरेडी did जो है वो सेकेंड फॉर्म ऑफ वर्ब है, राइट। एक स्पेशल केस यहाँ मैंने मेंशन किया है कि वर्ब की जो सेकेंड फॉर्म है बी के लिए वो वाज या वर रहेगी। प्रेजेंट में वो is M R रहती है, पास्ट में वो क्या रहेगी, वॉज या वर, ठीक है। तो अब जो है ये रूल्स आपने रिवाइज़ कर लिए हैं। अब सब कुछ जो आपने रिवाइज़ किया है उस पर बेस्ड मैं एक एक्सरसाइज आपके लिए प्रेजेंट करूंगी स्क्रीन पे। आप पॉज करके वो एक्सरसाइज सॉल्व करिएगा और उसके बाद नेक्स्ट स्लाइड में आपको उसके आंसर्स भी मिलेंगे। So let's begin.
So now solve this exercise and do mention your score in comments. Okay.